नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विजय कुमार, आप देख रहे हैं Comics Pitara चैनल को। तो चलिए दोस्तों, raj comics में देशभक्त तिरंगा की शानदार कॉमिक्स को शुरू करते हैं, जिसका नाम है Tiranga chadhega faasi। आप देख सकते हैं इसका कवर पृष्ठ जो कि कुछ इस तरह का है। ओके, तो चलिए इसकी शानदार स्टोरी को हम शुरू करते हैं। कहते हैं मनुष्य कब और कैसे मरेगा ये पहले से ही तय है। साथ ही ये भी तय है कि किसकी मृत्यु किसके हाथों होनी है। किसी की जान लेने के लिए यमदूत को यमलोक से उतरकर आना होगा, तो किसी की जान लेने वाला यमदूत धरती पर मौजूद ही होगा, उसे कोई नहीं बचा सकता जिसकी जान लेना चाहता है यमदूत, उसे कोई मार नहीं सकता जिसे बचाना चाहता है तिरंगा। धाड़, तू नहीं बचेगा, जो भी तुझे बचाने आएगा खुद मारा जाएगा। उफ, इसे अपनी रस्सी का कैदी बनाना होगा। यमदूत को ये रस्सी कैद नहीं कर सकती, बेहोशी तो कैद करेगी, नहीं कर पाएगी। हाँ, मौत तुझे अपनी बाहों में जरूर कैद करेगी। उफ, इसकी कनपट्टी पर मेरे वार का कोई असर नहीं हुआ। इससे निपटना आसान नहीं होगा, इसलिए फिलहाल उस आदमी को बचाने का सबसे अच्छा तरीका यही है कि मैं उससे बोलूं कि भाग जाओ यहाँ से, जाओ। अच्छा हुआ वो भाग निकला, अब मैं आराम से इससे निपट सकता हूँ। ओह, मेरे शिकार को तुम मुझसे इस तरह दूर नहीं कर सकता, नहीं कर सकता। ठक, उफ। उसने मुझे इस अनोखे शिकंजे की मदद से दीवार में गाड़ दिया। मुझे अपने आप को इससे आजाद करना होगा। उफ। सिर पर हुए तेज प्रहार ने तिरंगा की आंखों के आगे चांद तारे घुमा दिए, और जब वे चांद तारे आंखों के सामने से हटे तो आंखें अंधेरे के समुद्र में डूबने लगी। लेकिन अंधेरे में डूबती उन आंखों में इस बात का संतोष था कि यमदूत के शिकार की जान बच गई थी। लेकिन नहीं, जान नहीं बची थी। मुझे बेहोश करने के बाद यमदूत ने आखिर इस तक पहुंचकर इसे खत्म कर ही डाला। इसके मरने के पीछे मेरी नाकामी का भी हाथ है, इसलिए मैं जब तक इसके हत्यारे को खोजकर उसे जेल की सलाखों के पीछे नहीं पहुंचा दूंगा, चैन से नहीं बैठूंगा। और उसकी खोज करने के लिए मेरा सबसे पहले ये पता करना ज़रूरी है कि आखिर ये कौन है।
अरे ये क्या, कोई कागज जिस पर लिखा है फांसी नहीं होगी। फांसी नहीं होगी? किसे फांसी नहीं होगी? इस आदमी की लाश के पास पड़े इस कागज का और उसमें लिखे शब्दों का आपस में क्या संबंध है? सुबह होते ही तिरंगा को अपने सभी सवालों का जवाब मिल गया। चर्चित रेस्टोरेंट कांड से जुड़े माननीय जज प्रकाश पटेल की हत्या, हत्यारे ने चैलेंज दिया, फांसी नहीं होगी। ओह, तो यमदूत ने जिसकी हत्या की वो एक जज था जो आठ साल पहले घटित हुए रेस्टोरेंट कांड के फैसले से जुड़ा हुआ था। यानी अगर मैं रेस्टोरेंट कांड के बारे में जान लूँ तो शायद यमदूत तक पहुँच सकता हूँ और रेस्टोरेंट कांड के बारे में विस्तार से जानने के लिए मुझे दूर नहीं जाना पड़ेगा। एडवोकेट सत्यप्रकाश जी ने हाल ही में रेस्टोरेंट कांड वाला केस अपने हाथ में लिया है, इसलिए मुझे तुरंत ही पहुंचना होगा। एडवोकेट सत्यप्रकाश के यहाँ आठ साल पहले एक फाइव स्टार रेस्टोरेंट के मालिक सुनील वर्मा ने अपनी प्रेमिका को मारकर और उसके शरीर के टुकड़े टुकड़े करके उन्हें रेस्टोरेंट के तंदूर में जलने के लिए डाल दिया था। ऐन वक्त पर वहां पहुंचे पुलिस के एक सिपाही ने बहादुरी दिखाकर उस कांड को उजागर किया और तब पुलिस ने सुनील वर्मा और उसके एक साथी को गिरफ्तार कर लिया था। अब उस केस का फैसला जज ओम प्रकाश पटेल की अदालत में होने वाला था। मेरे ख्याल से जिसने भी जज साहब की हत्या की है उसका संबंध रेस्टोरेंट कांड के मुख्य अभियुक्त सुनील वर्मा से है, क्योंकि हत्यारा ये नहीं चाहता कि सुनील वर्मा को फांसी हो। हो सकता है हत्यारे को इस बात का पहले से अंदेशा हो कि जज साहब सुनील वर्मा को फांसी की सजा सुना सकते हैं। मेरे ख्याल से जज ओम प्रकाश पटेल साहब ऐसा नहीं करते, क्योंकि उनका मानना था कि अपराधी को फांसी देना उचित नहीं है। ऐसा करके तो कानून खुद हत्यारा बन जाता है। मेरे भी ऐसे ही विचार हैं, इसलिए मैंने खुद जानबूझकर ये सुनील वर्मा वाला केस अपने हाथ में लिया। इस केस में मैं पूरी कोशिश करूंगा कि सुनील वर्मा को फांसी की सजा ना हो पाए। आजीवन कारावास उसके कर्मों की एकदम सही सजा होगी। अभी कुछ टीवी चैनल वाले रेस्टोरेंट केस के सिलसिले में मेरा इंटरव्यू लेने आ रहे हैं। उनके जाने के बाद मैं उस केस की स्टडी करूंगा। तुम चाहो तो उस केस की स्टडी में मेरे साथ रह सकते हो। थैंक यू सर, मैं तो यही चाहता था, क्योंकि मुझे उम्मीद है कि इस केस स्टडी में ही कहीं कोई ऐसा क्लू छिपा होगा।
जो मुझे हत्यारे यमदूत तक पहुंचाएगा। हत्यारा कहीं और पहुंचने की सोच रहा था। जज ओम प्रकाश पटेल के बाद अब एडवोकेट सत्यप्रकाश वर्मा के केस में दिलचस्पी दिखा रहा है। वो सरकारी वकील बनकर अपना मकसद पूरा करना चाहता है और वो ऐसा कर भी डालेगा अगर उसे लाश नहीं बनाया गया तो। अगर आप चाहते हैं कि एडवोकेट सत्यप्रकाश लाश बने तो वो लाश बनेगा, आज ही बनेगा। अपनी जान पर मंडराते खतरे से बेखबर एडवोकेट सत्यप्रकाश भारत के साथ केस की स्टडी में व्यस्त था और तब तक व्यस्त रहा जब तक कानों को फोड़ देने वाला वो धमाका सुनाई बड़ाम और आंखों को फाड़ देने वाला वो दृश्य दिखाई नहीं दिया कि ये कौन है। मौत तेरी वड़ुम, बचिए सर। ओह, मैं इस वकील की मौत हूँ, तू क्यों इसके और मेरे बीच में आकर मरना चाहता है लड़के? दूर हो जा इससे, यहाँ से भागकर जान बचा ले अपनी। ओह, तेरी ये हरकत बता रही है कि तू भी इसके साथ ही मरना चाहता है। ठीक है, तेरी ये इच्छा मैं अभी पूरी किए देता हूँ। मुझे और सत्यप्रकाश सर को मारने की तेरी इच्छा इस जन्म में तो पूरी होगी नहीं। देखते हैं कैसे नहीं होगी। ओह, उसने मुझ पर और सत्यप्रकाश जी पर अपने वारों की झड़ी लगा दी है। ऐसे में और इस रूप में ना तो मैं ज़्यादा देर तक इसके वारों से बच पाऊंगा और ना सत्यप्रकाश जी को बचा पाऊंगा। ये काम मैं तिरंगा के रूप में ही कर सकता हूँ और चूंकि तिरंगा बनने के लिए मुझे एकांत की आवश्यकता है, इसलिए मुझे अपने आप को उसके वारों का इस तरह शिकार बनाना होगा कि मैं उसके वारों से उछलकर खिड़की से बाहर जा गिरूं। हो गया काम। अब मुझे तिरंगा बनना है कुछ ही पलों में। सत्यप्रकाश के पास कुछ पल ही भी कुछ पल भी कहाँ थे। अब तेरी सांसों का कोटा पूरा हुआ। अब मैं तेरी सांसों को हमेशा के लिए चुरा रहा चुरा रहा हूँ। अरे ये ये मैं बताने आया हूँ सांसों के चोर को। भगवान के सिवा कोई नहीं तोड़ सकता सांसों की डोर को। धड़ाक। ओह तिरंगा, तो अब तू उसे बचाने आया है। जज ओम प्रकाश को कहाँ बचा पाया था जो इसे बचा पाएगा। ओह, जज साहब की हत्या करके तूने अपना रूप भी बदल लिया है और हमला करने का तरीका भी। इस कहानी को यहीं खत्म करते हैं। इसके आगे कहानी पढ़ेंगे इसके पार्ट टू में। तो मिलते हैं इसके दूसरे पार्ट में। तब तक के लिए बाय। वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कर देना। चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर प्रेस कर देना और जहां इस वीडियो की जरूरत हो वहां इसको शेयर जरूर कर देना। तो मिलते हैं आपसे इसके दूसरे पार्ट में। तब तक के लिए बाय।